Hello friends, we are live now. आज के सेशन में हम लोग Ctet Examination के लिए वीवीआई क्वेश्चन आंसर पर डिस्कस करेंगे, जो आपके Ctet Examination के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे लंबी हड्डी का नाम क्या है? तो सबसे लंबी हड्डी का नाम है फीमर, जो जॉग में होती है। क्वेश्चन नंबर टू, शरीर में सबसे छोटी हड्डी का नाम क्या है? तो इसे एस्टेपीज कहा जाता है, जो कान में होती है। क्वेश्चन नंबर थ्री, शरीर में सबसे मजबूत हड्डी का नाम क्या है? तो इसे मंडीबल कहा जाता है, जो जबड़े में होती है। क्वेश्चन नंबर फोर, जन्म के समय नवजात शिशु की त्वचा का रंग कैसा होता है? तो हल्का गुलाबी होता है और पंद्रह दिनों के बाद अस्थायी रंग को प्राप्त कर लेता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, नवजात शिशु कितने घंटे तक सोता है? तो नवजात शिशु अठारह से बीस घंटे तक सोता है और दो घंटे जाकर अपनी मांसपेशियों को घुमाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बालक का विकास छः वर्ष तक लगभग कितने प्रतिशत हो जाता है? तो नाइन्टी परसेंट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, बालक का विकास दस वर्ष तक लगभग कितने प्रतिशत हो जाता है? तो नाइन्टी फाइव परसेंट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, बाल्यावस्था में बालक की हड्डियों की हड्डियां कितनी होती है? तो बाल्यावस्था में बालक की हड्डियां की संख्या दो सौ सत्तर से तीन सौ पचास तक हो जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन, निःशुल्क एवं बाल शिक्षा का अधिकार एवं अधिनियम दो हज़ार नौ का विस्तार किस राज्य में नहीं हुआ? जम्मू कश्मीर में नहीं हुआ। तो क्वेश्चन नंबर टेन, शिक्षा का अधिकार दो हज़ार नौ के तहत निजी विद्यालय को कितने प्रतिशत सीट आरक्षित करना अनिवार्य होगा? Twenty five percent. Question number eleven, पच्चीस परसेंट से कम बुद्धि वाला बालक क्या कहलाता है? जड़ कहलाता है। बारह, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यौन यदि समस्त जीवन का नहीं तो किशोरावस्था का अवश्य मूल तत्व है, यह किसने कहा? रॉस ने कहा। कुशाग्र बुद्धि अथवा प्रतिभावान बालक वह है जो निरंतर किसी भी उचित कार्य क्षेत्र में अपनी अद्भुत कार्यकुशलता अथवा प्रवीणता का परिचय देता है। यह कथन किसका है? तो हैविंग हर्स्ट का है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पिछड़ा बालक वह है जो अपने अध्ययन के मध्यकाल में अपनी कक्षा का कार्य जो उसकी आयु के अनुसार एक कक्षा नीचे का है करने में असमर्थ रहता है। यह किसने कहा? सिरिल वर्ट ने कहा था। समस्यात्मक बालक उन बालकों के लिए प्रयोग किया जाता है जिनका व्यवहार अथवा जिनका व्यवहार अथवा व्यक्तित्व किसी बात से गंभीर रूप से असामान्य होता है। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो वैलेंटाइन का है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, वह बालक जो समाज द्वारा स्वीकृत आचरण का पालन नहीं करता अपराधी कहलाता है। यह किसने कहा था? हीली ने कहा था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बुद्धि के किस सिद्धांत को बालू का ढेर कहा जाता है? तो बहुतत्व सिद्धांत को बालू का ढेर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एटीन, व्यक्ति के चेहरे को देखकर उसकी बुद्धि का पता लगाया जा सकता है। यह कथन किसका है? लेवेटर का है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वे शिक्षार्थी जो संबद्ध ज्ञान और शैक्षणिक दक्षता को हार्दिक इच्छा प्रदर्शित करते हुए उनके पास होता है। निष्पादन निष्पादन उपागम अभिविन्यास। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रतिभाशाली बालक वह है जो अपने उत्पादन की मात्रा, दर और गुणवत्ता में विशिष्ट होता है। यह कथन दिया गया टर्मन एवं ऑर्डन द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बारह वर्ष तक के बालक के मस्तिष्क का भार कितना होता है? तो बारह वर्ष तक के बालक का मस्तिष्क का भार 1260 ग्राम होता है, जबकि एक स्वस्थ मनुष्य के मस्तिष्क का भार 1400 ग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियाँ होती है? 206 हड्डियाँ होती है। बालक के जन्म के समय बालक में 270 हड्डियाँ होती है एवं बाल्य अवस्था में बालक की हड्डियाँ 350 तक होती है। क्वेश्चन नंबर 23, बालक के विकास की दशा कैसी होती है? तो सिर से पैर की ओर होती है। क्वेश्चन नंबर 24, विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान के जनक सिगमंड फ्रायड को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 25, तूफान की अवस्था किसे कहा जाता है? तो किशोरावस्था को कहा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आ, ये प्रश्न कई बार एग्जामिनेशन में आ चुके हैं। किशोरावस्था को तूफान अवस्था किसने कहा था? तो एस्टेनले ने कहा था। क्वेश्चन नंबर 27, नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? कोहलबर्ग ने दिया था। मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया था? मैकडोनल्ड ने दिया था। क्वेश्चन नंबर 29, संवेग क्या है? मन की उत्तेजित दशा को संवेग कहते हैं, जैसे क्रोध, खुशी। क्वेश्चन नंबर 30, व्यक्तित्व का स्व सिद्धांत किसने दिया? कार्ल रोजर ने दिया। वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं पटना घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू कर देता है, वह कौन सी अवस्था होता है? मूर्त क्रियात्मक अवस्था। क्वेश्चन नंबर 32, सृजनात्मक मुख्य रूप से किससे संबंधित है? अपसारी चिंतन से। चिंतन अनिवार्य रूप से क्या है? तो संज्ञानात्मक गतिविधि है। किसी बालक में चिंतन की योग्यता उसके सफल जीवन का मूल आधार है, यह कथन किसका है? तो क्रो और क्रो का है। क्वेश्चन नंबर 35, चिंतन की दृष्टि से किसी बच्चे में सर्वश्रेष्ठ चिंतन है तो उसे क्या कहेंगे? तार्किक चिंतन। पियाजे के अनुसार किसी बालक में तार्किकता का अभाव किस आयु तक होता है? सात वर्ष तक। किस बच्चे के चिंतन में आयु के बढ़ने के साथ उसकी प्रधानता बढ़ती है? तर्क की। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, जन्म के बाद किसी बालक में चिंतन का विकास कब आरंभ होता है? तो दो वर्ष की आयु के बाद। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, किसी छात्र का बौद्धिक विकास, शारीरिक विकास तथा संवेगात्मक विकास उसकी विकास की प्रक्रिया का कौन सा कारक है? आंतरिक कारक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, माता पिता से संतजनों को प्राप्त होने वाले गुण को क्या कहते हैं? वंशानुक्रम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, अधिगम की प्रक्रिया पूर्ण कब होती है? जब व्यवहार में अस्थायी परिवर्तन हो जाए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? सिगमंड फ्रायड को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, अंधों की लिपि के जनक किसे कहा जाता है? लुई ब्रेल को कहा जाता है। इसलिए जिस लिपि में अंधे को पढ़ाया जाता है उसे ब्रेल लिपि ही कहा जाता है। अंधों के लिए लुई ब्रेल ने कौन सी लिपि का प्रतिपादन प्रतिपादन किया था? तो ब्रेल लिपि का। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, नर्सरी पद्धति का जनक किसे कहा जाता है? मारिया मॉन्टेसरी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, एलकेजी व यूकेजी पद्धति के जनक कौन है? फ्रोबेल है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, जीन पियाजे ने कहा कि कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे? स्विट्जरलैंड के थे। Forty question number forty eight, Jean पियाजे किस विचारधारा के समर्थक थे? संज्ञानात्मक। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, एस्कीमा सिद्धांत का जनक किसे माना गया है? तो जीन पियाजे को माना गया है। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, जीन पियाजे ने अपना पहला प्रयोग किस पर किया था? तो उनके जो दो पुत्रियां एवं पुत्र थे उन पर उन्होंने पहला प्रयोग किया था। तो आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहिए और सुरक्षित रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर।